नमस्कार दोस्तों, मैं हूं हिमलेश देवांगन और स्वागत है आप सभी को आज के एक नए video पर। दोस्तों, आज के इस video पर बात करने वाले हैं, यदि आपकी मुर्गियों को पतली बीट होती है, चाहे वह सफ़ेद कलर की पतली बीट हो रही हो या फिर लाल कलर की पतली बीट हो रही हो या फिर चॉकलेटी कलर की पतली बीट हो रही है, तो दोस्तों एक बार हम बात करते हैं कि ये क्यों होता है। तो जनरली जब मौसम में परिवर्तन होता है तो मुर्गियों में पतली बीट की प्रॉब्लम होती है, डायरिया होती है। जैसे ज़्यादातर देखा जाता है जब गर्मी का समय स्टार्ट होता है उस समय मुर्गियाँ जो है हरी कलर की पतली बीट करने लगती है और बरसात के समय में ज़्यादातर देखा जाता है कि मुर्गियाँ जो है लाल कलर की पतली बीट करती है। और जनरली किसी भी समय में आप देखेंगे तो मुर्गियाँ जो है कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो सफ़ेद कलर की पतली बीट करती है। कभी-कभी जो है कोई बीमारी की वजह, वायरल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से पतली बीट करती है, तो कभी जो है डाइजेशन सही से नहीं हो पाता है, इस सिचुएशन में भी मुर्गियाँ जो है पतली बीट करती है। तो आज की इस video पर किसी भी प्रकार की पतली बीट करती है तो आपको जो है एक टेबलेट का इस्तेमाल करना है। इस टेबलेट का इस्तेमाल करने से आपकी मुर्गियों में कोई भी प्रकार की पतली बीट हो रही हो वो जो है ठीक हो जाएगी। तो टेबलेट का नाम है मेट्रोजिल टेबलेट। यह टेबलेट जो है आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा, जहाँ पे ह्यूमन medicine मिलता है, जनरली किसी भी मेडिकल में मिल जाएगा। और इसका प्राइस आता है मात्र पच्चीस रुपया। पच्चीस रुपये में पूरे एक स्ट्रिप, पंद्रह टेबलेट का एक स्ट्रिप रहता है, पंद्रह टेबलेट जो है मात्र पच्चीस रुपये में मिल जाएगा। तो इसको इस्तेमाल कैसे करना है, तो इसको जो है मुर्गियों को जो पीने के पानी देते हैं उसमें घोल करके दे देना है। तो एक बात का हमें हमेशा ख्याल रखना है, इसे जो है सुबह के टाइम में नहीं देना है, खाली पेट इस मेडिसिन को मुर्गियों को नहीं देना है। सबसे अच्छा तरीका बताता हूँ आपको इसको यूज करने का। सुबह के समय जब मुर्गियों को जब हम छोड़ते हैं तो थोड़ा दाना पानी खा लेना देना चाहिए, जैसे या फिर आप डीप लीटर सिस्टम में करते हैं, पहले दाना पानी दे देना चाहिए। इसे आप 12 बजे के आसपास इस्तेमाल कीजिए। 12 बजे के आसपास जो है मुर्गियाँ अच्छे से दाना चुग लेती है, या फिर 10 बजे भी कर सकते हैं। 10 बजे तक मुर्गियाँ जो है उसका पेट भर जाता है, तो 10 बजे के आसपास आप पूरे ड्रिंकर को उठा लीजिए और एक दो घंटे के लिए उसको जो है थोड़ा सा प्यासा रख लीजिए। और जितना मुर्गियाँ जो है आधा घंटा या एक घंटे के अंदर में पानी पी लेती है, उतने पानी में ही आप इस टेबलेट को इस्तेमाल कीजिए। इस टेबलेट का इस्तेमाल ऐसे करना है जैसे 20 किलो बॉडी वेट पर एक टेबलेट का इस्तेमाल करना है। जैसे जनरली आपके पास एक एक किलो की मुर्गियां हैं तो 20 मुर्गियों पर एक टेबलेट देना है। यदि आपके पास आधा आधा किलो की 40 मुर्गियां हैं तो 40 मुर्गियों पर एक टेबलेट देना है। तो इस प्रकार से आपको जो है डोज कैलकुलेशन कर लेना है और मुर्गियों को जो पीने के पानी देते हैं उसी में घोल करके दे देना है। लगातार तीन से पाँच दिन तक देना है। जनरली आपको तीन दिन में रिजल्ट मिल जाएगा। अगर ठीक भी हो जाता है तब तब भी आपको जो है लगातार पाँच दिन तक करना ही है। ऐसा करने से आपकी मुर्गियों में जो Loose Droppings की प्रॉब्लम है, हरी बीट की प्रॉब्लम है, लाल बीट की प्रॉब्लम है, हर प्रकार की बीट की जो प्रॉब्लम है वो जो है पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। दोस्तों, यदि आप मुर्गी पालन करते हैं, आपको आपकी मुर्गियों का बीमारी का पता नहीं चल पाता है क्या है, इसका treatment कैसे करें, तो आप जो है मेरा यह व्हाट्सअप नंबर है eight nine eight two five three six two zero one, video बनाकर आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं और मैं आपका रिप्लाई समय मिलने पर ज़रूर करूँगा। ये जो है मैं फ्री में कंसल्टेशन करूँगा, कोई उसका चार्जेस नहीं लगेगा, बशर्ते आप जो है video बनाकर सेंड कीजिएगा, जिससे मैं देख करके जैसा पॉसिबल हो वैसा मैं आपको जो है सजेशन कर दूंगा। तो दोस्तों, यदि आप हमारे Youtube channel पर नए हैं या आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं मुर्गियों में होने वाली बीमारी और उसके treatment पर video बनाते रहता हूँ।